Hello friends, welcome to my channel. मैं ankita सिंह आप सबका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके लिए एकदम मसालेदार रायते की रेसिपी लेके आई हूँ। गर्मियों में खाने के साथ रायता मिल जाए तो उसकी तो बात ही अलग होती है, एकदम खाने का जायका ही बदल जाता है और रायता खाने से गर्मियों में ठंडक भी मिलती है। तो चलिए फटाफट से हम अपना रायता बनाने का प्रोसेस शुरू करते हैं। एक बाउल ले लेंगे, इसमें लगभग मैंने ये 300 ग्राम के करीब दही लिया है। अब एक विस्क की सहायता से इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, जिससे कि इसका टेक्सचर एकदम स्मूथ हो जाए। आप दही को मिक्स करने के लिए विस्क या मथनी का यूज करें, हैंड ब्लेंडर या ग्राइंडर का यूज बिल्कुल ना करें, उससे दही का टेक्सचर एकदम पतला हो जाता है, रायता अच्छा नहीं बनता। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच काला नमक, आधा चम्मच सफेद नमक या स्वाद अनुसार, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर। आप यहाँ पे थोड़ी सी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। अब इन सभी मसालों को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमें इस रायते को बनाने के लिए सिर्फ इतने ही मसालों की जरूरत है जो कि घर में इजीली अवेलेबल होते हैं। तो आप इस रायते को कभी भी बना सकते हैं, जब भी मन करे फटाफट बना लें। ये सारे मसालों को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे उबला हुआ आलू। ये एक आलू को मैंने उबाल लिया था और इस तरीके से छोटे-छोटे क्यूब्स में कट कर लिया है। एक मीडियम साइज का प्याज जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है। एक मीडियम साइज का टमाटर हमने इसे भी बारीक चॉप कर लिया है। एक हरी मिर्च, तीखा आप अपने स्वाद अनुसार डालें और अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च को स्किप कर सकते हैं। अब सभी इंग्रेडिएंट को हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप इस रायते में कैप्सिकम भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च, उसे भी बारीक बारीक कट करके इसमें मिक्स कर दें, वो इसमें खाने में बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे लंच में, डिनर में कभी भी खा सकते हैं और गर्मियों में तो हर मील के साथ ही रायता बहुत ही टेस्टी लगता है। ये सारे इंग्रेडिएंट को हमने अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच पुदीने का पाउडर। ये नॉर्मल पुदीना को मैंने धूप में सुखा के उसे ग्राइंड कर लिया था और पुदीने का पाउडर बना लिया था। इसको डालने से इस रायते का टेस्ट और बढ़ जाता है। अगर आपके पास पुदीना पाउडर नहीं है तो आप फ्रेश पुदीना के पत्ते भी कट करके डाल सकते हैं। दो चम्मच फ्रेश हरा धनिया, इन दोनों से रायते का टेस्ट और बढ़ जाता है। अब एक स्पून की सहायता से इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये रायता हमारा बनके रेडी है। जी हाँ, इसे बनाने में बस इतना ही समय लगता है। ये दो मिनट में एकदम झटपट बनके रेडी हो जाता है। अब इस रायते को एक बाउल में सर्व कर लेंगे। आप इस रायते को ठंडा ठंडा ही सर्व करें, ये ठंडा खाने में बहुत ही यमी लगता है। और इसमें हमने जो पुदीना और धनिया यूज किया है वो गर्मी में पेट को बहुत ठंडक देता है, बहुत ही फायदेमंद है वो। आप इस गर्मी में इस मसालेदार रायते की रेसिपी को जरूर ट्राई करिएगा। ये रायता हमारा सर्व करने के लिए रेडी है। उससे पहले इसके ऊपर हम हल्का सा भुना जीरा पाउडर, और थोड़ी सी लाल मिर्च स्प्रिंकल कर देंगे, इससे ये देखने में और भी अच्छा लगता है। ये हमारा मसालेदार रायता बनके रेडी है। आप इसे ठंडा ठंडा सर्व करें, ये खाने में बहुत ही यमी लगेगा। फ्रेंड्स, अगर आज की रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें। इसकी रेसिपी अपने फ्रेंड एंड फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें और अपना एक्सपीरियंस मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल के लिए नए हैं और मेरी कोई वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो नीचे लिखे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। बगल में बने बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे कि मेरे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, आप कोई वीडियो मिस ना करें। हम फिर मिलेंगे एक नई इजी एंड क्विक रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।